तो इस पार्टिकुलर वीडियो में आज हम ये बताने वाले हैं कि ये चेक बॉक्स है। चेक बॉक्स को जब हम चेक कर रहे हैं और अनचेक कर रहे हैं तो इसके वैल्यू को हम जो है ट्रू और फॉल्स में हम प्राप्त कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा कंसोल। अभी के लिए इसको हम क्लियर कर देता हूँ और जब मैं यहाँ पे मैं सेव करूँगा तो देख सकते हैं ये एक्चुअल में दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया। तो चलिए ऊपर में कंसोल हुआ होगा उसको देखते हैं। ये रहा कंसोल, इस फॉर्म को कंसोल में किया हूँ, ये वाला फॉर्म नहीं, ये बेसिक इन्फो वाला फॉर्म, ठीक है, इसको मैं कंसोल किया हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये सेक्शन शो हो रहा है और शो होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि पेल देख सकते हैं ये बेड फॉल्स है, ये बेड साइड टेब, टेबल ये जो है ट्रू हो गया है। तो ट्रू और फॉल्स जो है बड़े आसानी से यहाँ पे मैनेज हो रहा है। फिर से एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको मैं चेक किया, इसको और इसको मान लीजिए सबका फर्स्ट, ठीक है। अभी मैं इसको क्लिक कर दिया सबमिट पे, तो ये तो नया पेज ओपन हो गया, लेकिन ये जो है कंसोल हुआ है वो फॉर्म, तो देख सकते हैं। अब मैं उस फिर से वो पिछले वाले फॉर्म में जाता हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि वही जो चेक बॉक्स है वही चेक हुआ है कि नहीं। तो देख सकते हैं पेलमेट, तो यहाँ पे चेक करेंगे, ये देखिए ट्रू हो गया। Show task true, show task true क्या है, मतलब ये जो टास्क है, ये जो सेक्शन है, ये दिखाना है कि नहीं दिखाना है उसका इंफॉर्मेशन मैं यहाँ पे सेट किया हूँ। ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा। तो ट्रू मतलब दिखाना है, फॉल्स मतलब नहीं दिखाना है, ठीक है। तो इसीलिए इनिशियली ये फॉल्स होता है और अभी मैंने ट्रू किया तो इसलिए ये दिख रहा है और ये ट्रू हो गया, समझ गए। अब देखिए ये हमने किया था वार्डरोब, तो देखते हैं वार्डरोब कहाँ गया, इसमें से चेक करना पड़ेगा। ये रहा वार्डरोब, ये true and then wooden portion, wooden portion मतलब नीचे वाला, ये ट्रू हो गया और बाकी सब फॉल्स। तो ये कैसे काम किया, ये चेक बॉक्स थोड़ा जो है, देखिए कोई लाइब्रेरी, कुछ थर्ड पार्टी अगर लाइब्रेरी और कंपोनेंट अगर एक्सेस नहीं करते हैं React में, खुद से अगर इसको कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है यहाँ पे। तो कुछ ट्रिक है जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। देखिए हो क्या रहा है, अब ये हमारा फॉर्म डायनेमिक है, ये बहुत ही बिगेस्ट फॉर्म है। इशू जब सिंगल फॉर्म रहता है तो ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन जब इतने सारे डायनेमिक चीज़ें हो, हो, हो रहे होते हैं तब प्रॉब्लम होता है। तो जैसे कि ये वाला पोर्शन है, इसमें कुछ भी हम टाइप किए तो साइमल्टेनियसली वैल्यू अपडेट हो जाना चाहिए। अब ये डायनेमिक है, अब हम इसको करेंगे तब भी अपडेट हो जाना चाहिए। फॉर्म तो हमारा स्टेट तो एक ही है, देख सकते हैं ये तो हमारा स्टेट है, इतने सारे प्रॉपर्टीज़ हो रहे हैं, इतने सारे वैल्यूज़ हैं इस स्टेट में। अब इसको हमको अपग्रेड करना है, अब उसमें कई सारे हमने कंपोनेंट यूज किया है, देख सकते हैं ये ये रहा देख सकते हैं सुपरवाइज़र एंड then ये रहा जोन जो डायनेमिक आ रहा है। उसके बाद थर्ड वाला हो गया अपडेट ड्राइंग, यानी कि अपडेट ड्राइंग के लिए अलग कंपोनेंट यूज किया गया है। और ये टास्क, टास्क के लिए भी यहाँ पे अलग कंपोनेंट में भी यूज किया गया है, देख सकते हैं। ये रहा बेसिक टास्क, ठीक है। तो हम कैसे इतने कॉम्प्लेक्स सिनारियो को कंसीडर करते हुए कैसे इसको मैनेज करेंगे? तो बेसिक फंडा क्या है, नॉर्मल होता तो क्या करते हैं, नॉर्मल होता तो हम क्या करते, OnChange मेथड से जब भी हम क्लिक कर रहे हैं और अनचेक कर रहे हैं और अनचेक कर रहे हैं, उस इवेंट को पकड़कर फंक्शंस को कॉल करके हम वैल्यू को अपडेट करते हैं, स्टेट के वैल्यू को। बट यहाँ पे डायनेमिकली उस चीज़ को करना है, ये भी एक चैलेंजेस है यहाँ पे। तो डायनेमिकली करने के लिए यहाँ पे हमने ये फॉर्म का सहारा लिया, फॉर्म के OnChange में, यानी कि फॉर्म का वैल्यू अगर चेंज होगा तब हम इस मेथड को यूज करेंगे, हैंडल चेंज, ठीक है। ये तो हम कर ही रहे हैं, बट अगर यहाँ पे नोटिस कीजिएगा, अगर उसका type target E dot target, पिछले वीडियो, अगर पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो रिकमेंड किया कर रहा हूँ कि आप देखिए उसको, तभी आपको ये कहानी आ, का आगे का पार्ट समझ में आएगा, नहीं तो ये कहानी समझ में नहीं आएगा आपको। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ पिछला वाला वीडियो देखिए तब इस वीडियो को देखिए, तब समझ में आएगा। उसका सीरीज में है, ये सीरीज है, तो मिस करने के बाद थोड़ा इशू हो सकता है। हाउएवर मैं इसी चेकबॉक्स के ऊपर ही आ रहा हूँ, ठीक है। ये तो हो गया। अब क्या होता है, जब चेंज होता है डायनेमिकली, उसका अगर टाइप अगर चेक बॉक्स है तब हम कुछ भी नहीं करेंगे, तब क्या होगा, तब कुछ और होगा। वो क्या हो गया, तो देखिए बेसिक टास्क, ठीक है, टास्क में चेक बॉक्स वैल्यू ये प्रॉप्स है, ये क्या कर रहा है, और टास्क डेटा मतलब डेटा को हम पास कर रहे हैं, स्टेट के वैल्यू को पास कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक टर्नरी ऑपरेटर लगा हुआ है, ये मैं पहले ही बता दिया कि सो टास्क अगर इसका वैल्यू अगर ट्रू अगर होगा तब जाकर इसको इसको कॉल करेंगे, वरना नल कॉल करेंगे, यानी कुछ भी नहीं। तो इनिशियली क्या होता है, फॉल्स होता है। आप देखेंगे यहाँ पे गौर करेंगे, सो टास्क ये फॉल्स है, क्यों? क्योंकि पहले डिस हाइड रहेगा हमारा, बाद में शो कराना है। ये जस्ट फॉर द एग्जाम्पल है, ठीक है। इसको अगर हम जैसे कि अगर हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं, फिर से इसमें गए तो ये देखिए इतना ही दिख रहा है। जब सबमिट पे क्लिक करते हैं तब ये सेक्शन अपीयर होता है और ये सारे चीज़ें हमको यहाँ पे नज़र आते हैं। तो ऐसे क्यों हो रहा है? क्योंकि इनिशियली फॉल्स है, इसीलिए ये वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ। जब हम क्लिक कर रहे हैं उस बटन को तो उसके वैल्यू को अपडेट कर रहे हैं, फॉल्स ट्रू कर रहे हैं। अब ट्रू करेंगे तो जाहिर सी बात है ये वाला चीज़ अपीयर हो जाएगा। बट यहाँ पे नोटिस करने वाली चीज़ है कि चेक बॉक्स वैल्यू जो है मैं दिस डॉट चेक बॉक्स एक मैं मेथड कॉल किया, ये एक प्रॉप्स है, प्रॉप्स क्या करेगा, मेथड को कॉल करेगा, एक मेथड में पास कर रहा हूँ, आप ये समझिए। ये प्रॉप्स है, इस प्रॉप्स में हम कोई भी कुछ भी पास कर सकते हैं, राइट, हम कुछ भी पास कर सकते हैं। तो इसमें हम डेटा पास कर दें, कुछ वेरिएबल पास कर दें, या फिर पूरा का पूरा फंक्शन ही पास कर दें, मेथड ही पास कर दें। तो यहाँ पे मेथड ही पास कर रहे हैं। तो हालांकि ये वाला मेथड यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हैं दिस डॉट, ये मैं ऊपर दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये वाला हो गया चेक बॉक्स वैल्यू, यहाँ पे पास किया गया है, यहाँ पे हुआ है, बट उसको मैं पास कर दिए। ओके, अब वो दूसरा आता है टास्क डेटा। टास्क डेटा क्या है, प्रॉप्स में इनिशियल डेटा तो हमको पास करना पड़ेगा ना, इनिशियल डेटा है क्या, तो इसीलिए मैं स्टेट का वैल्यू ही पास कर दिया वहाँ पे। तो इनिशियल डेटा उसको मिल जाएगा, उसके अकॉर्डिंग वर्क, वर्क करेगा, मतलब डेटा मिल जाएगा। इसके वैल्यू ये देख सकते हैं, ये वैल्यू है, अभी तो फॉल्स है सब, तो फॉल्स जाएगा इनिशियली, बाद में ट्रू होगा तो ट्रू होके जाएगा। तो अब हम इसको ओपन करते हैं, इस कंपोनेंट को ओपन कर लिया। अब समझते हैं इसको, ठीक है। और ये रहा ये सारा चेक बॉक्स, इतने सारे जो चेक बॉक्स हैं। अब इसमें हो क्या रहा है आप गौर कीजिएगा, onChange में मैं प्रॉप्स यूज करके उस मेथड को कॉल किया हूँ, ठीक है। प्रॉप, प्रॉप्स के थ्रू तो आप कॉल कर ही सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे कॉल, कॉल किया गया है। तो ये रहा प्रॉप्स, प्रॉप्स यहाँ पे कॉल हुआ है, दिस डॉट प्रॉप्स, प्रॉप्स के अंदर एक वैल्यू है, एक you know एक नेम है। आ, मैं थोड़ा सा इसको ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। अभी देखिए, और उसका यहाँ पे वैल्यू मैं पास कर रहा हूँ। इनिशियल वैल्यू क्या है, इनिशियल वैल्यू हमेशा फॉल्स रहेगा, मतलब ये एक मेथड है, इस मेथड में मैं क्या क्या पास कर रहा हूँ, किसका वैल्यू अपडेट करना है वो पास कर रहा हूँ, और दूसरा चीज़ क्या पास कर रहा हूँ, वैल्यू क्या है वो पास कर रहा हूँ। तो ये इनिशियली इसका वैल्यू क्या रहेगा, फॉल्स, तो मैं फॉल्स ही पास कर दिया, देख रहे हैं ये। और ये value this dot task data dot format ये आ रहा है, ये वाला प्रॉप से, सेकेंड वाला प्रॉप से, ये टास्क डेटा। तो क्या हो गया कि टास्क डेटा हम यूज करके इसके वैल्यू को लिख दिए। अब नेम क्या किए दे दिए, नेम का उतना इसमें ये नहीं है, आ, नेम, नेम का भी है, नेम यहाँ पे दे दिए, नेम अगर नहीं भी देंगे तो चलेगा, ठीक है। मेरा क्या, हम ये मेथड कॉल कर रहे हैं, इसमें आ, ये जो नेम है वही चीज़ मैं पास कर रहा हूँ, फर्स्ट आर्गूमेंट, और दूसरा आर्गूमेंट जो पहले से जो डेटा था, मतलब ट्रू फॉल्स जो भी होगा वो मैं पास कर रहा हूँ। तो ये चीज़ हो गया, सब में ऐसा ही किया गया है क्योंकि सारा चेक बॉक्स है, सब में यही प्रोसेस है। onChange में इस प्रॉप्स को मैं यूज किया, उसमें फर्स्ट डेटा में पास किया कि किसका वैल्यू अपडेट करना है, ट्रू आ, करना है, जब कोई क्लिक करेगा तो ट्रू कर देंगे, फिर से क्लिक करेगा तो फॉल्स कर देंगे। तो उसके लिए जो है यहाँ पे यहाँ यहाँ पे पास कर दिया। और दूसरा कि पहले क्या डेटा था, ये दो इन्फॉर्मेशन हमने सेंड कर दिया। अब सेम मेथड में OnChange में सेम मेथड कॉल कर रहा हूँ सभी के लिए OnChange, सभी के लिए OnChange में सेम चीज़ लिखा गया है, बट आर्गूमेंट अलग अलग है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब OnChange में ये, इसका मतलब ये है चेक बॉक्स वैल्यू, इस इसका मतलब ये है कि ये मेथड कॉल होगा और वो जो पैरामीटर हम पास किए थे अब यहाँ पे पास हो गया, यहाँ पे आ गया। तो चलिए चेक बॉक्स वैल्यू चलते हैं। देखिए पहला वैल्यू क्या था, नेम, दूसरा क्या वैल्यू था, वैल्यू, मतलब प्रीवियस वैल्यू। तो हम चेक करेंगे कि वैल ट्रू अगर है कि नहीं, मतलब पहले जो वैल्यू था वो ट्रू है या नहीं, मैं ये चेक कर रहा हूँ। अगर ट्रू है तो कोई भी क्लिक करेगा तो क्या होना चाहिए, फॉल्स होना चाहिए। तो ट्रू है, आ, क्लिक किया मतलब OnChange event फायर हुआ तो हम उसका वैल्यू अपडेट करके फॉल्स कर दिए। अगर पहले से फॉल्स है तो करके उसको क्या कर दिए, ट्रू कर दिए। बहुत सिंपल है, ठीक है। बट स्टिल लोगों को पता नहीं चलता है इसको कैसे करें। हालांकि बहुत सारे कंपोनेंट अवेलेबल हैं, थर्ड पार्टी कंपोनेंट अगर यूज करते हैं तो इसको बड़े आसानी से मैनेज कर सकते हैं, अदरवाइज ऐसे ही आपको मैनेज करना पड़ेगा। मतलब ये लॉजिक बहुत बेटर लॉजिक है, ठीक है। इसमें आप ये चेक कर रहे हैं कि पहले वैल्यू क्या था, अगर पहले ट्रू था और कोई क्लिक कर दिया तो फॉल्स होना चाहिए तो फॉल्स हो रहा है, और पहले अगर वैल्यू फॉल्स था अगर ट्रू होना चाहिए तो ट्रू किया गया है। इस तरह से ये मैनेज किया गया है, ठीक है। This set state name, set state मतलब जो नेम है वो जो पास किए पहला आर्गूमेंट में उसके वैल्यू को आप चेंज कर रहे हैं। तो ये इसका बेसिक फंडा है, चेक बॉक्स वैल्यू, ठीक है। अगर फिर भी किसी प्रकार का डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हैं। तो आ, मैं आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आया। और एक चीज़ और, ये जो एक और OnChange मेथड है, अब ये जाहिर सी बात है कि अब ये तो कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, ठीक है, इसमें यही चीज़ तो नहीं है ना, इसके अलावा भी बहुत सारे चीज़ें हैं। तो अब बात ये निकल के आ जाता है कि यहाँ पे दो OnChange मेथड कॉल हो रहा है। पहला OnChange मेथड क्या है कि फॉर्म के OnChange, मतलब फॉर्म का वैल्यू चेंज होगा तब ये वाला कॉल होगा। बट ये वाला जो आ, देख सकते हैं चेक बॉक्स, वो भी तो इस फॉर्म के अंदर आता है। तो OnChange जब होगा, मतलब कुछ वैल्यू चेंज होगा, तो दो मेथड कॉल होगा, एक ये वाला फॉर्म वाला और दूसरा ये वाला, दो चीज़ फॉलो होगा, कॉल होगा। तो क्या होगा, अब ये पहला वाला जो कॉल कर रहा है वो डायनेमिकली अपडेट कर रहा है, दूसरा वाला जो कॉल हो रहा है वो डायनेमिकली नहीं, आ, ये भी डायनेमिक, ये थोड़ा अलग ढंग का कर रहा है। बट हम क्या करेंगे, अब इसमें तो नेम ऐसा कुछ होता नहीं है, वैल्यू ट्रू और फॉल्स तो होता नहीं है चेक बॉक्स में। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पे कंडीशन लगा देंगे एल्स if का, कि अगर target E dot target dot type check box अगर है तो कुछ न, कुछ मत करो। हम ये ऑप्शन यहाँ पे कंडीशन लगा दिए, कुछ मत करो, मतलब जब चेक बॉक्स टाइप रहेगा तब इसको कुछ नहीं करना है, तब ये वाला काम करेगा हमारा। नहीं तो फिर क्या होगा कि ये वाला भी काम कर जाएगा और ये वाला भी काम कर जाएगा, तो क्या होगा कि सेट यहाँ पर भी हो रहा है, यहाँ पर भी हो रहा है, ये नेम को पकड़ेगा और वैल्यू को पकड़ेगा, और नेम वैल्यू जो जब पकड़ेगा तो पिछला वाला वैल्यू को ही अपडेट कर देगा, और बहुत सारे समस्या हैं तो उस पर ध्यान मत दीजिए, जब आप करेंगे तब पता चलेगा। बट ये एक बहुत अच्छा प्रोसेस है। इस प्रोसेस के थ्रू डायनेमिकली जो है OnChange पे जो है स्टेट के वैल्यू को आप अपडेट कर सकते हैं, और इस तरह से ये काम करता है। ठीक है, तो मैं आशा करता हूँ कि ये जानकारी पसंद आया होगा। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि ऑलमोस्ट ये कंप्लीट हो चुका है। ये वाला सेक्शन हमारा देख सकते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन, और इसमें कुछ भी नहीं है, कुछ खास नहीं है। जब भी आप किसी भी चेक बॉक्स को चेक करते हैं तो ट्रू होता है, क्योंकि दो लॉजिक लगे हुए हैं, दो मेथड कॉल हो रहे हैं। पहला हैंडल चेंज ये फॉर्म का है, और दूसरा जो है उस पार्टिकुलर कंपोनेंट में जो भी चेंजेस होगा उसके ऊपर हमने इवेंट फायर किया है, कुछ मेथड कॉल किए किया हूँ, और वो जो है यहाँ पे नेम मैं पास कर रहा हूँ और वैल्यू पास कर रहा हूँ। पहले जो वैल्यू था दोनों को मैं कंडीशन डालकर मैं चेक कर रहा हूँ। तो ये इसका बेसिक फंडा है। अगर आपको ये कोड चाहिए तो आप जो है व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसमें आ, आप मुझसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पे जो है इस कोड को मैं प्रोवाइड कर दूंगा और किसी भी तरह का कोई इशू नहीं होगा। ये गिटहब पे ज़रूर है, बट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नहीं देने का रीज़न ये है कि आप डायरेक्ट जाइएगा और वहाँ से कॉपी कर लीजिएगा और हमारा वीडियो वॉच नहीं कीजिएगा। तो इससे इशू हो ये होगा कि रैंकिंग में इशू आ जाता है, इसीलिए मैं ऐसा किया हूँ। ठीक है, मैं इससे पहले बहुत सारा इशू फेस किया हूँ इसी की वजह से, इसीलिए आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा व्हाट्सएप पे इंस्टेंटली कुछ टाइम के बाद, यानी कि दो तीन आवर में भी हो सकता है, उतना टाइम में आपको मैं इसको प्रोवाइड कर दूंगा। ये सारा कोड आप समझ सकते हैं, और कुछ भी डाउट होगा तो पूछ भी सकते हैं वहाँ पर भी, क्योंकि कोड मैं डिस्क्रिप्शन में तो शेयर नहीं कर सकता हूँ। जनरल अगर जन-, जानकारी होगा डिस्क्रिप्शन से पूछिए, अगर कुछ कोड वगैरह से रिलेटेड मदद चाहिए तो आप व्हाट्सएप से कॉन्टैक्ट, व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।